Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास नाइन के science chapter improvement in food resources के बारे में। देखिए, ये इस चैप्टर का पार्ट 2 वीडियो है। पार्ट 1 का लिंक अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो, तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप उसका लिंक चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी क्लास के अलग-अलग सब्जेक्ट्स की चैप्टर एक्सप्लेनेशंस के वीडियोस हमने हमारे चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल करवा रखे हैं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उनका प्लेलिस्ट लिंक आपको ज़रूर मिल जाएगा, जिसमें आपको साइंस के वीडियोस, एसएस के, इंग्लिश के वीडियोस देखने में मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं जहां से हमने लास्ट टाइम डिसकंटिन्यू किया था। वो है हमारा third practice, that is crop protection management. Crop जब हम काट चुके होते हैं खेतों से तो उसको किस तरीके से प्रॉपरली स्टोर किया जाए, कैसे उसको अटैक से बचाया जाए। देखिए, जो फील्ड क्रॉप्स होती हैं, जो, अ, खेतों में जो क्रॉप्स होती हैं वो, अ, इन्फेक्ट हो सकती हैं वीड्स की वजह से, वो अफेक्ट हो सकती हैं, पेस्ट अटैक हो सकता है उनके ऊपर, डिजीजेज लग सकती हैं उनको। तो ये जो वीड्स हैं और जो ये पेस्ट हैं, इनको टाइमली कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर ऐसा ना किया जाए तो ये क्रॉप्स को इतना ज़्यादा डैमेज कर सकती हैं कि ज़्यादातर क्रॉप ही हमारी ख़राब हो जाए और हमारी प्रोडक्शन ड्रास्टिकली डिक्लाइन हो जाए। अब बात आती है वीड्स क्या होते हैं। वीड्स वो जंगली प्लांट्स, वो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं जो फसल के साथ अपने आप ही हमारे खेतों में उग आते हैं। जैसे कि जेंथियम, पार्थेनियम इसका एक एग्जाम्पल है, साइपरिनस रोटंडस इसका एक एग्जाम्पल है। अब ये अनवांटेड क्यों होते हैं? क्योंकि जो फूड स्पेस और लाइट क्रॉप प्लांट्स को मिलना चाहिए वो वीड्स को मिलता है और वीड्स कंपीट करते हैं क्रॉप प्लांट्स को फूड स्पेस और लाइट के लिए। वीड्स उन न्यूट्रिएंट्स को टेकअप कर लेते हैं जो हमने क्रॉप्स के लिए प्रोवाइड किए हैं और जिससे क्रॉप की ग्रोथ पे फर्क पड़ता है। तो इन वीड्स को रिमूव किया जाता है फील्ड्स में से early stages of crop growth के दौरान। जब शुरू शुरू में क्रॉप ग्रो कर रही है उस दौरान वीड्स को रिमूव किया जाता है। रिमूव करना जरूरी होता है। इस प्रोसेस को वीडिंग कहा जाता है और गुड हार्वेस्ट के लिए, अच्छी फसल के लिए ये जरूरी होता है। जनरली जो इंसेक्ट हैं, जो पेस्ट हैं, वो प्लांट्स को तीन तरीके से नुकसान पहुंचाते हैं। पहली बात तो वो रूट, स्टेम और लीव्स को कट कर देते हैं, काट देते हैं। दूसरी बात वो सेल सैप, जिसके अंदर इंपॉर्टेंट वाटर, मिनरल्स वगैरह हैं जो प्लांट को ग्रोथ के लिए चाहिए, उनको सकअप कर लेते हैं, उनको चूस लेते हैं। इसके अलावा वो बोर कर देते हैं, छेद कर देते हैं स्टेम और फ्रूट्स में और उनको खाने लायक नहीं छोड़ते। इसलिए वो क्रॉप की हेल्थ को इफेक्ट करते हैं और पैदावार को कम कर देते हैं। इसके अलावा जो प्लांट्स में है कई सारी डिजीजेज होती हैं पैथोजेंस की वजह से, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से, जैसे बैक्टीरिया, फंगी और वायरसेस की वजह से। ये जो पैथोजेंस हैं ये सॉइल, एयर या वाटर के जरिए प्लांट्स में एंटर कर सकते हैं। वीड्स को, इंसेक्ट्स को और डिजीजेज को कई तरीकों से कंट्रोल किया जा सकता है और सबसे कॉमन मेथड है केमिकल्स का यूज़ करना, जैसे पेस्ट के लिए पेस्टिसाइड्स का यूज़ करना, हर्बिसाइड्स का यूज़ करना, इंसेक्टिसाइड्स का यूज़ करना, फंजीसाइड्स का यूज़ करना। पेस्टिसाइड्स पेस्ट को मारते हैं, इंसेक्टिसाइड्स हार्मफुल इंसेक्ट्स को मारते हैं, फंजीसाइड्स हार्मफुल फंजाई को मारते हैं। ठीक है, ये जो केमिकल्स हैं ये क्रॉप प्लांट्स के ऊपर स्प्रे किए जाते हैं, सीड्स और सॉइल के ऊपर स्प्रे किए जाते हैं, ट्रीट किया जाता है इनको, लेकिन इन केमिकल्स का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा इस्तेमाल कर दिया जाए तो ये पॉइजनस साबित हो सकते हैं प्लांट्स और एनिमल्स के लिए, और एनवायरमेंटल पोल्यूशन भी होता है इनकी वजह से। अगर ये वाटर के अंदर ऐड हो जाएं तो ये वाटर पोल्यूशन का भी कारण बन सकते हैं। अगला है, अगला मेथड, ये तो केमिकल मेथड है कंट्रोल करने का। अगला है, एक इसने बताया मैकेनिकल रिमूवल भी कर सकते हैं हम। सिकल की हेल्प से इस तरह का एक औजार होता है किसानों के पास इस शेप का, ठीक है, जिसे वो फसल काटते हैं, जिसको सिकल बोलते हैं। सिकल या खुरपी की हेल्प से वीड्स को हाथों से भी काट के अलग किया जा सकता है प्लांट्स के, क्रॉप प्लांट्स में से। इसके अलावा हम कुछ प्रिवेंटिव मेथड्स भी यूज़ कर सकते हैं। तीसरा तरीका है, यानी हम कुछ ऐसे तरीके अपनाएं जिससे हमारे खेतों के अंदर वीड्स उगे ही ना, और उगे तो कम से कम उगे। प्रॉपर सीड बेड प्रिपरेशन, जो हम क्यारियां बनाते हैं वो प्रॉपरली बनाई जानी चाहिए। क्रॉप्स को टाइम से बोना चाहिए, इंटरक्रॉपिंग का यूज़ करना चाहिए, क्रॉप रोटेशन का यूज़ करना चाहिए, इनसे वीड्स कम उगते हैं। इसके अलावा डिजीज रेजिस्टेंट वैरायटीज उगानी चाहिए, जिनको बीमारियां कम से कम हो, ऐसे फसल उगानी चाहिए हमें हमारे खेतों में। समर प्लोइंग करनी चाहिए। समर प्लोइंग का मतलब है कि समर टाइम में, गर्मियों के मौसम में जो हम खेतों में हल चलाते हैं वो काफ़ी डीप तक चलाना चाहिए, जिससे वीड्स और पेस्ट डिस्ट्रॉय हो जाएं, जड़ से उखड़ जाएं वो। अगला आता है आपका स्टोरेज ऑफ ग्रेन्स। एक बार जब ग्रेन्स को काट लिया जाता है खेत में से, तो उनको कैसे प्रॉपरली स्टोर किया जाए। जो स्टोरेज लॉसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं इंडिया में, ठीक है, आपने न्यूज़ में भी सुना होगा, काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज लॉसेस होते हैं इंडिया में, यानी स्टोर किए हुए ग्रेन्स जो है वो ख़राब हो जाते हैं। कुछ फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं इस तरह के नुकसान के लिए, जैसे कि बायोटिक फैक्टर्स और अबायोटिक फैक्टर्स। बायोटिक फैक्टर्स यानी लिविंग फैक्टर्स जो कि हमारे स्टोर्ड ग्रेन्स को ख़राब करते हैं, वो हैं इंसेक्ट्स, रोडेंट्स, फंजी और फंगी और माइट्स और बैक्टीरिया। और अबायोटिक में से आते हैं इम्प्रॉपर मॉइस्चर, अगर नमी सही नहीं है, इम्प्रॉपर टेम्परेचर, टेम्परेचर सही नहीं है स्टोरेज स्पेस पे, तो ये जो बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर्स हैं ये हमारी क्वालिटी को, ग्रेन्स की क्वालिटी को डिग्रेड कर देते हैं, वजन कम हो जाता है हमारी फसल का, पुअर जर्मिनेबिलिटी, अगली बार जब हम उस बीज को खेतों में उगाने के लिए नई प्लांट के लिए यूज़ करेंगे तो वो जर्मिनेट नहीं करेगा।
जो कलर है उसको डिस्कलर कर देती हैं, डिस्कलरेशन कर देती हैं प्रोड्यूस का, जिससे मार्केट में उसकी वैल्यू कम हो जाती है। इन सारे फैक्टर्स को प्रॉपर ट्रीटमेंट और सिस्टमेटिक मैनेजमेंट से वेयर हाउसेज में यूज किया जा सकता है। आगे इसने क्या कहा है, ग्रेन्स को स्टोर करने से पहले कई मेथड्स हम यूज कर सकते हैं जिनसे वो कम से कम खराब हों। सबसे पहली बात तो स्टोर करने से पहले जो हमारी फसल है तो उसको अच्छे से क्लीन किया जाना चाहिए, उसको सन ड्राई करना चाहिए, उसको धूप में सुखाना चाहिए फसल को। धूप में सुखाने से क्या हो जाता है, मॉइस्चर कम हो जाता है उसके अंदर, और मॉइस्चर कम हो जाता है तो उसके ख़राब होने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। पहले उसको सनलाइट में सुखाना चाहिए, फिर शेड में सुखाना चाहिए, फ्यूमिगेशन करनी चाहिए। फ्यूमिगेशन का मतलब ऐसे केमिकल्स का यूज़ करना चाहिए जो पेस्ट्स को मार डालें, पेस्ट्स को रोक दें। अब अगला हमारा टॉपिक आता है, यहाँ तक हमारा ये कंप्लीट हो गया जो तीन मेथड्स थे हमारे, ठीक है, crop variety improvement, crop production management और क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट, ये तीन मेथड्स थे हमारे, तीन स्टेजेस थी, वो कंप्लीट हो गया। अब एनिमल हस्बेंड्री पे आ गए हैं हम, ठीक है। एनिमल हस्बेंड्री में हम क्या करते हैं, एनिमल लाइव स्टॉक, एनिमल्स को पालते हैं दूध के लिए, अंडों के लिए, मांस के लिए, ठीक है, एनिमल्स को पालते हैं, ठीक है। एनिमल हस्बेंड्री में क्या आता है, हम एनिमल्स को फीड करते हैं, ब्रीड यानी बच्चे पैदा करवाते हैं उनसे और उनकी डिजीजेज को कंट्रोल करते हैं। एनिमल बेस्ड फार्मिंग में, एनिमल हस्बेंड्री में क्या क्या आते हैं, कैटल आते हैं तो गाय भैंस, गोट, शीप, पोल्ट्री, पोल्ट्री में आती हैं मुर्गियां वगैरह, और फिश फार्मिंग, ये सब आते हैं एनिमल हस्बेंड्री में। जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है, जैसे जैसे हमारे लिविंग स्टैंडर्ड्स बढ़ रहे हैं, मिल्क, एग्स और मीट की डिमांड भी लगातार बढ़ती जा रही है, ठीक है। इसीलिए, इसीलिए जो human, humane treatment of livestock के बारे में भी अब हमारी अवेयरनेस बढ़ती जा रही है। ह्यूमेन ट्रीटमेंट का मतलब है कि proper food, proper shelter provide करके जानवरों को पालना दूध, अंडे वगैरह के लिए, ये ह्यूमेन ट्रीटमेंट होता है, ह्यूमेन फार्मिंग होता है ये, ठीक है। तो लाइव स्टॉक फार्मिंग एक नए आयाम तक पहुंच गई है आजकल, लेकिन लाइव स्टॉक प्रोडक्शन में अभी भी इंप्रूवमेंट की गुंजाइश है। सबसे पहला आता है एनिमल हस्बेंड्री का, सबसे पहला पार्ट आता है कैटल फार्मिंग। कैटल जो होते हैं जिनमें मेनली गाय भैंस आती है, वो दो कामों के लिए किया जाता है कैटल फार्मिंग, एक तो मिल्क के लिए और एक ड्रॉट के लिए। ड्रॉट का मतलब जैसे हम बोझा डुलवाते हैं उनसे, एग्रीकल्चरल वर्क करवाते हैं, छोटे किसान उनसे हल चलवाते हैं खेतों में, ठीक है, टिलिंग करवाते हैं उनसे, इरिगेशन करवाते हैं, कार्टिंग, कार्टिंग का मतलब बोझा ढुआते हैं, कार्ट बनाते हैं, जैसे बफलो कार्ट होता है, हॉर्स कार्ट होता है, वैसे वो काम करवाते हैं इनसे। इंडियन कैटल में मेनली दो स्पीसीज आती हैं, बॉस इंडिकस काउस बोलते हैं जिनको, बॉस बुबेलिस जिनको बफेलोस बोलते हैं। जो दूध देने वाली फीमेल्स होती हैं उनको मिल्च एनिमल्स या डेयरी एनिमल्स कहा जाता है, जबकि जिन मेल्स को फार्म लेबर के लिए यूज़ किया जाता है, उनको ड्रॉट एनिमल्स कहा जाता है। तो मेनली मिल्क और ड्रॉट के लिए कैटल फार्मिंग की जाती है। जो मिल्क प्रोडक्शन होता है कैटल में, वो डिपेंड करता है लैक्टेशन पीरियड के ऊपर। लैक्टेशन पीरियड क्या होता है? बछड़े के जन्म के बाद जितने टाइम तक गाय या भैंस दूध देती है, उसको कहा जाता है उसका लैक्टेशन पीरियड। ठीक है, period of milk production after the birth of a calf. ठीक है, बछड़े को जन्म देने के बाद जिस टाइम तक वो दूध देती रहती है, कितने महीनों तक दूध देती है, वो होता है उसका लैक्टेशन पीरियड। लैक्टेशन पीरियड जो है लॉन्गर लैक्टेशन पीरियड डिजायरेबल होता है। एग्जोटिक और फॉरेन ब्रीड्स यानी जो विदेशी नस्लें होती हैं, जैसे कि जर्सी और ब्राउन स्विस, उनको लॉन्ग लैक्टेशन पीरियड के लिए पाला जाता है क्योंकि उनका लैक्टेशन पीरियड काफ़ी लंबा होता है। जो हमारी लोकल ब्रीड्स होती हैं, जो हमारी लोकल गाय भैंस होती है, जैसे रेड सिंधी और साहिवाल, इनमें डिजीज रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होती है, इनको बीमारियाँ नहीं लगती, आसानी से बीमार नहीं होती। तो हम इन दोनों को क्रॉस ब्रीड करके एक नई वेराइटीज तैयार हो रही है आजकल एनिमल्स की, जिनका लैक्टेशन पीरियड भी लंबा हो और जो डिजीज रेजिस्टेंट भी हो। ठीक है, आगे आता है आपका जो कैटल फार्मिंग हम करते हैं तो वहाँ कैटल की जगह को प्रॉपरली क्लीन करना, प्रॉपर शेल्टर फैसिलिटीज प्रोवाइड करना ज़रूरी है ह्यूमेन फार्मिंग के लिए। ठीक है, एनिमल्स की हेल्थ को अच्छा रखने के लिए प्रॉपर क्लीनिंग और प्रॉपर शेल्टर प्रोवाइड करना ज़रूरी है, जिससे दूध की हमारी प्रोडक्शन भी ज़्यादा होगी। एनिमल्स को लगातार आ, मतलब रेगुलरली ब्रश किया जाना चाहिए ताकि उनके शरीर से डर्ट और डस्ट वगैरह और लूज हेयर वगैरह निकल जाएं, बीमार ना हो वो। उनका जो रहने की जगह है वो वेल वेंटिलेटेड, हवा का जो है आवागमन अच्छे से होना चाहिए। ठीक है, और हमें बारिश, हीट और ठंड से बचाने का इंतज़ाम करना चाहिए। जो उनका फ्लोर होता है जहाँ पे गाय भैंस बैठती हैं, उन पे हल्का सा स्लोप होना चाहिए इस तरीके का। मान लीजिए यहाँ पे गाय भैंस बैठती है तो हल्का सा स्लोप होना चाहिए ताकि अगर वो यूरिनेशन या मतलब फीकल मैटर वगैरह रिमूव करें तो वो नीचे की तरफ आ जाए और उनके शरीर के साथ ना चिपके जब वो बैठे तो। ठीक है, जो फूड रिक्वायरमेंट होती है कैटल की, डेयरी एनिमल्स की, वो दो तरह की होती हैं। एक तो फूड उनको चाहिए होता है मेंटेनेंस के लिए, ठीक है, ताकि वो हेल्दी अपना हेल्दी लाइफ जी सकें। दूसरा उनको फूड चाहिए होता है उनकी मिल्क प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए। कुछ ऐसे स्पेशल फूड्स उनको चाहिए होते हैं जो उनके लैक्टेशन पीरियड को प्रॉपरली मेंटेन करने के लिए चाहिए होते हैं। तो दो तरह की फूड रिक्वायरमेंट्स होती हैं डेयरी एनिमल्स की। तो दो तरह की फूड एनवायरमेंट्स रिक्वायरमेंट्स में दो तरह के खाने उनको दिए जाते हैं। एक तो रफेज जिसमें फाइबर ज़्यादा होता है, जैसे भूसा, तूड़ी वगैरह इस तरह की चीज़ें। दूसरा होता है कॉन्सेंट्रेट्स। कॉन्सेंट्रेट्स में फाइबर तो कम होता है, कार्बोहाइड्रेट्स तो कम होते हैं, लेकिन उसके अंदर प्रोटीन्स और दूसरे न्यूट्रिएंट्स की अमाउंट ज़्यादा होती है। ठीक है, तो कैटल को जो होता है, जैसे खल वगैरह दी जाती है उनको, कई बार चने वगैरह खिलाए जाते हैं। ठीक है, तो ये सारे कॉन्सेंट्रेट्स में आते हैं। कैटल को बैलेंस बैलेंस रेशो में रफेज और कॉन्सेंट्रेट्स चाहिए होते हैं। सारे न्यूट्रिएंट्स प्रॉपर अमाउंट्स में, प्रॉपर रेशो में चाहिए होते हैं। ठीक है, इसके अलावा उनके खाने में कुछ फीड एडिटिव्स भी डाले जाते हैं। ठीक है, कुछ गोलियां, कुछ दवाइयाँ, कुछ मतलब सीजन के अकॉर्डिंग कुछ चीज़ें, कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स डाले जाते हैं उनके खाने में, जिनसे उनका मिल्क आउटपुट बढ़ता है, उनकी हेल्थ अच्छी रहती है।
जो कैटल हम पालते हैं, जो मवेशी हम पालते हैं, कई तरह की बीमारियाँ उनको हो सकती हैं। ये बीमारियाँ डेथ के अलावा मिल्क प्रोडक्शन भी कम कर सकती हैं। जो हेल्दी एनिमल होता है वो लगातार खाना खाता है, फीड्स प्रॉपर, अ, फीडिंग करता है और नॉर्मल पोस्चर होता है उसका। जैसे आपको देख के ही आपके रिलेटिव्स बता सकते हैं कि आप बीमार महसूस कर रहे हैं या नहीं, वैसे ही कैटल को देख के भी बताया जा सकता है। जो पैरासाइट्स लगते हैं कैटल को वो बाहर भी लग सकते हैं और अंदर भी पैरासाइट्स हो सकते हैं उनको। जो एक्सटर्नल पैरासाइट्स होते हैं वो उनकी स्किन, स्किन पे चिपक जाते हैं और स्किन डिजीजेज का कारण बनते हैं। जो इंटर्न, इंटरनल पैरासाइट्स होते हैं जैसे कि वर्म्स वगैरह, वो स्टमक को इन्फेक्ट करते हैं, इंटेस्टाइन को इन्फेक्ट करते हैं, और जो फ्लूक्स नाम के पैरासाइट्स होते हैं वो उनके लीवर को डैमेज करते हैं। इन्फेक्शियस डिजीज हो सकती हैं, हो जाती हैं कई बार इन कैटल को, जो बैक्टीरिया वायरसेस की वजह से होती हैं। जिस तरीके से हमें वैक्सीनेशंस लगती हैं उसी तरीके से कैटल को भी वैक्सीनेशन करवाई जानी चाहिए। इनके लिए भी वैक्सीनेशंस अवेलेबल हैं जो इनको वायरल और बैक्टीरियल डिजीजेज से बचाती हैं। तो ये था कैटल के बारे में, जिनको हम मेनली दूध के लिए और ड्रॉट के लिए पालते हैं। दूसरा आता है पोल्ट्री फार्मिंग, जिनको हम अन-, मुर्गी पालन करते हैं। मेनली पोल्ट्री फार्मिंग में हम अंडों के लिए और चिकन वगैरह के लिए, मीट वगैरह के लिए इनको पाला जाता है। पोल्ट्री फार्मिंग जो किया जाता है उसमें क्या करते हैं, domestic fowl for egg production, ठीक है, मुर्गी पालन किया जाता है एग्स के लिए और चिकन मीट के लिए, ठीक है। इसीलिए improved poultry breeds are developed. Poultry breeds, breeds का मतलब है नस्ल, अच्छी नस्ल की मुर्गियां डेवलप की जा रही हैं, ठीक है, जिसमें जैसे इन, अ, पोल्ट्री बर्ड्स में से लेयर्स जो होते हैं वो एग प्रोडक्शन के लिए होते हैं और ब्रॉयलर्स जो होते हैं वो मीट प्रोवाइड करते हैं हमें, ठीक है। तो दो तरह के बर्ड्स होते हैं, लेयर बर्ड्स जो होते हैं वो एग्स ले करते हैं, उनके हम एग्स को खाते हैं, और जो ब्रॉयलर होते हैं उनको हम मीट के लिए जो है प्रोड्यूस करते हैं उनको, ठीक है, ब्रीड करवाते हैं उनको। जो क्रॉस ब्रीडिंग प्रोग्राम्स हैं उसमें हम क्या करते हैं, जो इंडियन वेराइटीज हैं, इंडियन पोल्ट्री बर्ड्स हैं जैसे कि लेगहॉर्न, और जो फॉरेन एग्जॉटिक, अ, ब्रीड्स हैं जैसे कि ले-, अ, इंडियन में आता है असील और फॉरेन में आता है लेगहॉर्न, इनको हम क्या करते हैं, अ, ब्रीड करवाते हैं, क्रॉस ब्रीडिंग करवाती हैं इन, इनकी, जिनसे हम एक ऐसी नई ब्रीड तैयार करवाते हैं जिनके अंदर वो सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हों, वो सारी विशेषताएं हों जो हम चाहते हैं कि हमारे पोल्ट्री बर्ड्स में हों। कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं वो जो हम चाहते हैं कि हमारे पोल्ट्री बर्ड्स में हों? पहली बात तो चिक्स जो होते हैं, चूजे जो पैदा होते हैं, उनका नंबर और उनकी क्वालिटी, नंबर ज़्यादा होना चाहिए, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। दूसरी बात, जो ब्रॉयलर पेरेंट है, यानी ब्रॉयलर का मतलब क्या होता है, जिनको मीट के लिए पालते हैं, तो उनका जो पेरेंट होता है जिनसे उनको पैदा करवाया जा रहा है ब्रॉयलर्स को, वो ड्वार्फ होना चाहिए, बोना होना चाहिए, हाइट कम होनी चाहिए। इसका फायदा ये होता है कि अगर उसकी हाइट कम होगी तो उसकी फूड रिक्वायरमेंट्स, उसकी मेंटेनेंस, उसके ऊपर लगने वाला खर्च कम लगेगा। समर एडेप्टेशन कैपेसिटी, यानी इंडिया में जैसे गर्मियां काफ़ी पड़ती हैं इंडिया के ज़्यादातर इलाकों में, तो एक ऐसी वैरायटी तैयार की जाए जिससे गर्मियों में उसको नुकसान ना हो, बीमारियां वगैरह ना लगें, जिसकी मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट कम हो।
एग लेइंग बर्ड, जो लेयर बर्ड होता है उसका साइज कम होना चाहिए, जिससे वो फाइब्रस डाइट खाए, चीप डाइट खाए, सस्ता उसको जो खाना दिया जा रहा है वो सस्ते में निपट जाए, ठीक है। एग्रीकल्चरल बाय प्रोडक्ट से ही उसका काम चल जाए। जो एग्रीकल्चर से हमारे बाय प्रोडक्ट्स निकलते हैं ना, फसल के बाद जो रह जाते हैं, फसल के साथ जो निकलते हैं, उन्हीं से उनका खाना निकल जाए, कोई अलग से इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत ना पड़े। तो इन सारी, ये सारी चीज़ें हम चाहते हैं, ये सारी विशेषताएं हम चाहते हैं कि हमारे पोल्ट्री बर्ड्स में हो। आगे आता है एग एंड ब्रॉयलर प्रोडक्शन। जो ब्रॉयलर चिकन्स होते हैं जिनसे हम मीट लेने वाले हैं बाद में मार के उनको, उनको विटामिन रिच सप्लीमेंट्री फूड दिया जाता है ताकि उनकी ग्रोथ अच्छी हो, बेटर फीड एफिशिएंसी होती है उनके अंदर। इसके अलावा हम चाहते हैं कि मोर्टेलिटी कम से कम हो, जो मौत हो जाती है उनमें अपने आप नेचुरल जो डेथ हो जाती है बीमारी की वजह से या किसी और कमी की वजह से, वो कम से कम होनी चाहिए, ठीक है। इससे क्या होगा, उनके अंदर फेदरिंग अच्छी होनी चाहिए और कार्कस क्वालिटी, मतलब उनको मारने के बाद जो चिकन बनता है उसकी क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए। कार्कस का मतलब लाश होता है, ठीक है। तो they are produce as broilers, उनको ब्रॉयलर्स की तरह ही के लिए ही प्रोड्यूस किया जाता है और मीट के लिए उनको मार्केट में बेच दिया जाता है पैदा होने के बाद। वैसे जनरली मार्केट में उनको जिंदा सप्लाई किया जाता है, उसके बाद जो वेंडर्स होते हैं जो मीट बनाते हैं वो उनको मतलब, अ, किल करते हैं। आगे आता है पोल्ट्री बर्ड्स की अच्छी प्रोडक्शन के लिए अच्छी मैनेज, गुड मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस चाहिए होती हैं, जैसे कि टेम्परेचर प्रॉपर होना चाहिए उनके रहने की जगह पे, हाइजीनिक कंडीशंस होनी चाहिए, ठीक है, और डिजीज और पेस्ट कंट्रोल के मेथड्स यूज किए जाने चाहिए जहां पे भी वो हम काम कर रहे हैं अपना पोल्ट्री फार्मिंग का वहां पे। देखिए इसने क्या कहा है, हाउसिंग, न्यूट्रिशनल और एनवायरमेंटल रिक्वायरमेंट्स जो होती हैं ब्रॉयलर्स की वो लेयर्स से अलग होती हैं। लेयर्स जिनको अंडों के लिए पालते हैं, ब्रॉयलर्स जिनको मीट के लिए पालते हैं, दोनों की रिक्वायरमेंट्स अलग-अलग होती हैं, ठीक है, दोनों की रिक्वायरमेंट्स अलग-अलग होती हैं। जो फूड रिक्वायरमेंट होती है ब्रॉयलर्स की, उसमें मेनली प्रोटीन और vitamin rich, fat rich provide उनको दिया जाता है, फूड उनको दिया जाता है ताकि उनका बॉडी अच्छा हट्टा कट्टा बने, उनका वजन ज़्यादा हो। विटामिन ए और के का जो, अ, लेवल है वो ज़्यादा रखा जाता है लेयर्स में भी और ब्रॉयलर्स में भी, ठीक है। जो पोल्ट्री फॉल होता है, जो बच्चा होता है, अ, पोल्ट्री, पोल्ट्री में जो बच-, अ, मतलब ये होते हैं मुर्गियां वगैरह होती हैं, लेयर्स और ब्रॉयलर्स होते हैं, इनमें कई तरह की डिजीज हो सकती हैं, वायरस, बैक्टीरिया, फंगी और पैरासाइट्स की वजह से, या अगर उनको फूड प्रॉपर ना मिले, न्यूट्रिशन प्रॉपर ना मिले तो भी उनको कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं। इसीलिए proper cleaning, proper sanitation, disinfectants का स्प्रे रेगुलरली करवाते रहना चाहिए। वैक्सीनेशन भी अवेलेबल है पोल्ट्री बर्ड्स के लिए, तो इन्फेक्शियस डिजीजेस से बचाने के लिए, पोल्ट्री बर्ड्स का नुकसान रोकने के लिए, किसी भी डिजीज़ को फैलने से बचाने के लिए हमें उनको वैक्सीनेट करवाना चाहिए जो भी आपके पोल्ट्री फार्म में रह रहे हैं वो। तो कैटल फार्मिंग हो गया, पोल्ट्री फार्मिंग हो गया। तीसरा आता है फिश प्रोडक्शन।
फिश जो है वो एनिमल प्रोटीन का एक बहुत सस्ता साधन है, ठीक है। फिशेज में मेनली फिंड, फिन्स वाली फिश आती हैं, जैसे कि ट्रू फिशेज जो आती हैं, और शेल्स वाली जो फिशेज हम खाते हैं जैसे प्रॉन्स, लॉबस्टर्स, मोलस्क जो खाते हैं, वो भी फिश फार्मिंग में ही आते हैं। ये प्रॉपर फिशेज नहीं होती है, शेल फिशेज होती हैं। प्रॉन्स वगैरह जो होते हैं ना, ये फिश कैटेगरी में नहीं आते साइंस के अकॉर्डिंग टेक्सोनॉमिकली, लेकिन फिर भी हम इनको फिश प्रोडक्शन में ही काउंट करते हैं। दो तरीके होते हैं फिश प्रोडक्शन के। पहला तो होता है नेचुरल रिसोर्सेज से फिश को पकड़ लो, जिसको कहा जाता है कैप्चर फिशिंग, ठीक है। दूसरा होता है फिश फार्मिंग करना। आपके एक प्राइवेट तालाब में जो आपने वाटर रिजर्वायर बनाया है अपने प्राइवेट जगह पे, वहाँ पे आप मछलियों को पैदा करो फिश सीड्स की हेल्प से, ठीक है, और फिर उन मछलियों को बड़ा होने के बाद उनको निकाल के तालाब में से और बेचाओ। ये तो होता है कल्चर फिशिंग। तो कल्चर फिशरी और कैप्चर फिशरी दो तरीके से फिश प्रोडक्शन किया जाता है। जो फिश कल्चर है या फिश कैप्चर है वो सी वाटर या फ्रेश वाटर दोनों से किया जा सकता है, रिवर से और पॉन्ड से भी किया जा सकता है। सी वाटर आप समझ गए होंगे, मरीन बोलते हैं जिसको, मरीन फिशरीज बोलते हैं जिनको, खारा पानी होता है। रिवर वाटर या फ्रेश वाटर जो होता है, पॉन्ड वाटर जो होता है वो फ्रेश वाटर होता है, ठीक है। इनलैंड वाटर सोर्सेज में फ्रेश वाटर मिलता है, वहाँ पे जनरली ये किया जाता है। तो फिश में हम कैप्चर और कल्चर दोनों कर सकते हैं, मरीन इकोसिस्टम्स में भी और फ्रेश वाटर इकोसिस्टम्स में भी। मैं दोबारा बता रहा हूँ, मरीन का मतलब खारे पानी, खारा पानी मिलता है जहाँ पे, जैसे सीज और ओशियंस, और फ्रेश वाटर जहाँ पे बिना नमक वाला फ्रेश वाटर मिलता है, जैसे कि रिवर्स और पॉन्ड्स, ठीक है। तो मरीन फिशरीज की बात करते हैं। इंडिया में 7500 की कोस्ट लाइन है, 7500 किलोमीटर्स की कोस्ट लाइन है। जो हमारा तटीय इलाका है ना, जो समुद्र और ओशियंस के साथ लगता इलाका है, वो 7500 किलोमीटर्स का है, ठीक है। इसके अलावा वहाँ पे काफ़ी गहरे समुद्र हैं इंडिया के आसपास, तीन तरफ से जो है ये घिरा हुआ है सीज और ओशियन से, वहाँ पे मरीन फिशिंग की जा सकती है। जो पॉपुलर मरीन वेराइटीज़ हैं, जो फिश काफ़ी पॉपुलर हैं, जो फिश वेराइटीज़ काफ़ी पॉपुलर हैं सलाइन वाटर में पाई जाने वाली, वो कौन कौन सी है? पॉम्फ्रे, मैकरल, ट्यूना, सार्डिन्स और बॉम्बे डक। कई तरह के फिशिंग नेट्स का इस्तेमाल करके मरीन फिश को पकड़ा जाता है, फिशिंग बोट्स की हेल्प ली जाती है, ठीक है। बेटर प्रोडक्शन के लिए क्या किया जाता है? सैटेलाइट्स या एको साउंडर्स की हेल्प से, साउंड की हेल्प से, साउंड वेव्स की हेल्प से जो बड़े-बड़े फिश के ग्रुप्स होते हैं, स्कूल्स का मतलब बड़े-बड़े फिश के समूह होते हैं, ग्रुप होते हैं, उनको लोकेट किया जाता है। और फिर जहां पे भी फिश का स्कूल होता है, ग्रुप होता है, वहीं पे जाके मछुआरे जो हैं, फिशरमैन जो होते हैं, वो कैप्चर फिशिंग करते हैं। इससे फिश प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। कुछ जो मरीन फिशेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल होती हैं, उनका काफ़ी पैसा मिलता है, उनको उनकी फार्मिंग भी की जाती है, यानी उनकी हम कल्चर फिशिंग भी करते हैं, ठीक है। मरीन वाटर में हम कल्चर फिशिंग भी करते हैं, जैसे कि मुलेट्स, भेटकी और पर्ल स्पॉट शेलफिश जैसे कि प्रॉन्स, ये काफ़ी महंगे बिकते हैं, इसलिए इनकी कल्चर फिशिंग भी की जाती है, ठीक है। मुसल्स, ऑयस्टर्स भी आते हैं इसमें, सीवीड भी आते हैं इसमें, ये सारे काफ़ी हाई इकोनॉमिक वैल्यू वाले होते हैं। ऑयस्टर्स जो होते हैं उनको पर्ल्स के लिए, मोतियों के लिए पाला जाता है, ठीक है। तो जहाँ पे आप फिश कल्चर कर रहे हो वहाँ पे आप पर्ल फार्मिंग भी कर सकते हो, मोतियों की खेती भी कर सकते हो वहाँ पे आप। जैसे जैसे जो मरीन फिश स्टॉक्स हैं वो आगे डिप्लीट होते जा रहे हैं, इसीलिए अब सरकार भी और प्राइवेट इंडिविजुअल्स भी कल्चर फिशरीज की तरह, यानी खुद के रिजर्वॉयर में फिशेज को पालने के लिए एनकरेजमेंट मिल रहा है अब, और इस प्रोसेस को कहा जाता है मैरीकल्चर। मैरीकल्चर का मतलब जब मरीन वाटर की फिशेज को हम अपने खुद के वाटर रिजर्वॉयर्स में पालें, बड़ा करें और फिर उनको पकड़ के मार्केट में अवेलेबल करवाएँ, इसको मैरीकल्चर कहा जाता है। आगे आता है इनलैंड फिशरीज। जो फ्रेश वाटर सोर्सेज होते हैं उनमें कौन कौन से आते हैं? कैनाल्स, पॉन्ड्स, रिजर्वॉयर्स, रिवर्स, इनमें फ्रेश वाटर मिलता है, सॉल्टी वाटर नहीं मिलता इनमें। इसके अलावा तीन तरह के वाटर सोर्सेज होते हैं। एक तो मरीन हमने ऊपर पढ़ लिया, फ्रेश वाटर अभी मैंने आपको बताया, तीसरा होता है ब्रैकिश वाटर। ब्रैकिश वाटर वो होता है जहाँ पे सी वाटर और फ्रेश वाटर मिलते हैं, वहाँ पे इस्ट्यूरीज और लगून्स बनते हैं। यहाँ ब्रैकिश वाटर में भी प्रॉपर मतलब इंपॉर्टेंट फिशेज मिलती हैं ब्रैकिश वाटर में भी। इनलैंड वाटर बॉडीज में कैप्चर फिशिंग की जाती है, लेकिन जनरली क्योंकि रिवर्स कैनाल्स वगैरह काफ़ी छोटे होते हैं, फिशेज काफ़ी कम होती हैं, इसीलिए एक्वाकल्चर भी किया जाता है। एक्वाकल्चर और मैरीकल्चर में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है, एक्वाकल्चर फ्रेश वाटर में किया जाता है, फ्रेश वाटर में फिशेज पाली जाती हैं, मैरीकल्चर में मरीन वाटर में फिशेज पाली जाती हैं। कई बार फिश कल्चर जो है वो राइस क्रॉप, जहाँ पे हम राइस क्रॉप उगा रहे हैं वहाँ पे हम राइस के साथ फिश कल्चर भी कर सकते हैं, ठीक है, पैडी फील्ड में। पैडी का मतलब जहाँ जिससे राइस मिलता है उसको पैडी ही बोलते हैं। इसका कारण क्या है, क्योंकि जहाँ पे राइस उगाया जाता है ना, राइस की वाटर रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है, तो जहाँ पे भी राइस उगाया जाता है वहाँ पे आपको एक छोटा तालाब बना देना पड़ता है, इतना पानी भरना पड़ता है राइस की कल्टीवेशन के लिए। तो पानी तो भरता ही है, तो वहाँ पे हम फिश कल्टीवेशन, फिश फार्मिंग भी कर सकते हैं राइस कल्टीवेशन के साथ साथ, ठीक है। तो इंटेंसिव फिट फिश फार्मिंग भी की जा सकती है, जिसको कहा जाता है कंपोजिट फिश कल्चर सिस्टम। ये इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर मैंने क्वेश्चन आते देखे हैं। ये जो है composite fish culture system, composite composite fish culture system में हम इंपोर्टेड फिशेज को भी पैदा करते हैं और लोकल फिशेज को भी पैदा करते हैं। देखिए इस सिस्टम में क्या करते हैं, कंपोजिट फिश कल्चर सिस्टम में पाँच या छह अलग अलग तरह की फिश स्पीसीज को एक ही फिश पॉन्ड में, एक ही तालाब में कल्चर किया जाता है। फिशेज को इस तरीके से सेलेक्ट किया जाता है कि वो फूड के लिए एक दूसरे के साथ कंपीट ना करें, उनकी फूड हैबिट्स एक दूसरे से अलग अलग हों, ठीक है, वो पॉन्ड के अलग अलग हिस्सों में पाए जाने वाले फूड को यूटिलाइज करें। जैसे कि पहली वैरायटी हम ले सकते हैं कैटलस, जो कि सरफेस के आसपास पाए जाने वाले खाने पे फीड करती है। रोहस, जो पॉन्ड के मिडल पार्ट में पाए जाने वाले खाने पे फीड करती है। मृगल्स और कॉमन कार्प्स, जो कि बॉटम यानी तालाब के निचले हिस्से में पाए जाने वाले फूड पे फीड करती है।
ग्रीन कार्प्स जो कि वीड्स को खाती है। तो ये जारी, ये जो सारी फिशेज हैं वो एक साथ कल्चर की जा सकती हैं कि पॉन्ड में एक दूसरे के साथ कम्पीट भी नहीं करेंगी क्योंकि इनका खाना अलग अलग है, ठीक है। और इसके अलावा हमें इंटेंसिव फिशेज, ज़्यादा फिशेज मिल जाएंगी हमें, तो पॉन्ड के अंदर मौजूद ज़्यादातर हिस्सों में मौजूद फूड का हम अच्छे से यूज़ कर पाएंगे और बेस्ट फिश यील्ड इस तरीके से हम जो है ले सकते हैं। लेकिन इस मेथड में एक प्रॉब्लम है, कंपोजिट फिश कल्चर सिस्टम में एक प्रॉब्लम है। वो क्या है, ज़्यादातर जो फिशेज हैं वो मानसून में ब्रीड करती हैं, बारिश जब आती है, बारिशें जब आती हैं उस वक्त ब्रीड करती हैं। तो क्या होता है, इनके जो एग्स होते हैं, जो इनके सीड्स होते हैं, जो एग्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, मिक्सअप हो जाते हैं, गुड क्वालिटी सीड नहीं मिल पाता। मान लीजिए आपने एक बार आपने फिश कल्चर कर लिया, आपको नेक्स्ट टाइम जब उन फिशेज को वो बड़ी हो जाएंगी, मैक्सिमम साइज पे आ जाएंगी, उनको पकड़ के आप बेच आएंगे, तो आपको अगली जो आपका स्टेप है, अगली उसके लिए भी तो, अगले साइकिल के लिए भी तो आपको फिश सीड चाहिए होगा ना, तो वो गुड क्वालिटी सीड आप ऑब्टेन नहीं कर पाते क्योंकि ज़्यादातर फिशेज जो हैं वो मानसून में ही ब्रीड करती हैं और उनके जो एग्स हैं वो क्या हो जाते हैं, मिक्सअप हो जाते हैं, तो आप पहचान नहीं पाते कि कौन सा एग किस फिश का है। इसका एक तरीका क्या है इसको रोकने का, कंपोजिट फिश कल्चर सिस्टम में जो ये प्रॉब्लम हमें आती है, इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, हार्मोनल स्टिमुलेशन। हार्मोनल स्टिमुलेशन से हम उनका ब्रीडिंग सीजन बदल देते हैं। एक फिश को समर में ब्रीड करवा देते हैं, उसके एग्स कलेक्ट कर लेते हैं, दूसरी को मानसून में ब्रीड करवा देते हैं, उसके एग्स कलेक्ट, कलेक्ट कर लेते हैं। तो अलग-अलग टाइम पीरियड कर देते हैं हम उनका, हार्मोन्स को स्टिमुलेट करके उनको, ठीक है। इससे प्योर फिश सीड भी मिलता है और हमें अच्छी वैरायटी में, अच्छी अमाउंट में फिशेज भी मिल जाती है मार्केट में बेचने के लिए। अगला आता है बी कीपिंग, चौथा है ये आपका एनिमल हस्बेंड्री में। शहद के लिए मेनली बी कीपिंग की जाती है, ठीक है। बी कीपिंग जो होती है, मधुमक्खी पालन जो होता है, उसमें इन्वेस्टमेंट काफ़ी कम होती है, इसलिए एडिशनल इनकम के लिए काफ़ी किसान इसको कर रहे हैं आजकल। हनी के अलावा बी हाइव से, मधुमक्खी के छत्तों से वैक्स भी मिलता है, जिसको कई तरह की मेडिसिन को बनाने में यूज किया जाता है। जो लोकल वैरायटीज हैं बीज की, उनमें आता है एपिस सेरेना इंडिका, जिसको इंडियन बी भी बोलते हैं, एपिस डोरसेटा रॉक बी बोलते हैं, एपिस फ्लोरा जिसको लिटिल बी बोलते हैं, और जो सबसे फेमस है कमर्शियल हनी प्रोडक्शन के लिए, जिसको अपियरीज में सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है, वो है एपिस मेलीफेरा, जिसको इटालियन बी वैरायटी कहा जाता है। ये फेमस है अपने हनी के अमाउंट के लिए, ये काफ़ी अमाउंट में हनी प्रोड्यूस करती है, इसीलिए फेवरेट है ये एपीकल्चर में, बी कीपिंग में ये फेवरेट है। बी कीपिंग को एपीकल्चर कहा जाता है, ठीक है। तो कमर्शियल हनी प्रोडक्शन में ये वैरायटी सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है, एपिस मेलीफेरा। इसके कारण क्या है, पहली बात तो इसका हनी कलेक्शन ज़्यादा है, हनी कलेक्शन ज़्यादा, ये ज़्यादा हनी प्रोड्यूस करती है। दूसरा, ये काटती कम है। तीसरा, ये एक ही बी हाइव में बहुत लंबे समय तक रहती है। चौथा, ये ब्रीड बहुत अच्छे से करती है, बच्चे जल्दी जल्दी पैदा करती है। इसीलिए कमर्शियल हनी प्रोडक्शन के लिए एपिस मेलीफेरा को फेवरेट माना जाता है, ठीक है। कमर्शियल हनी प्रोडक्शन के लिए बड़े-बड़े बी फार्म्स या अपियरीज एस्टेब्लिश की जा सकती हैं या छोटे लेवल पे भी किया जा सकता है।
हनी की जो क्वालिटी है वो डिपेंड करती है पास्चरेज के ऊपर। पास्चरेज नहीं, जो चारा होता है बीज का, बीज का चारा क्या होता है, वो फ्लावर्स का नेक्टर चूसती हैं, फ्लावर्स का मीठा रस चूसती हैं। तो किस क्वालिटी के नेक्टर, किस क्वालिटी के पोलन उनके आसपास के एरिया में अवेलेबल हैं, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना और किस क्वालिटी का शहद पैदा करेंगी। प्रॉपर पास्चरेज के अलावा जो फ्लावर्स की काइंड है, भाई आप कौन से फ्लावर्स उगा रहे हैं, जहां भी आपकी अपियरीज होगी उसके आसपास फ्लावर्स अवेलेबल होने चाहिए, जहां से अच्छी क्वालिटी के प्रॉपर अमाउंट में, ठीक है, फ्लावर्स अवेलेबल होने चाहिए जिनसे बीज को अच्छा नेक्टर मिले। अगर उनको अच्छा नेक्टर मिलेगा तभी वो अच्छी क्वालिटी का हनी प्रोड्यूस कर पाएंगी। तो स्टूडेंट्स, ये था आपका चैप्टर। यहाँ पे आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना मत भूलिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें BrijBala Education YouTube चैनल को, दबा दें नोटिफिकेशन बेल आइकन को, ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे आपके डिवाइस तक। Thank you for being with us, thank you for supporting us.